तो दूसरी में बात करने वाले Laxmi Organic इंडस्ट्रीज की, और यहाँ पर अगर हम देखें तो मैंने आपको कुछ लेवल्स बताए थे और डाउन साइड की अगर मैं बात करूँ तो फोर का एक काफ़ी स्ट्रांग सपोर्ट था। 400 का सपोर्ट का मतलब क्या है कि वो एक ऑरेंज कलर की है। 410, 400 के बीच की एक रेंज, तो अगर वहाँ पे स्टॉक आपको मिलता है तो in that is good buy opportunity for you, ठीक है। ऐसा जरूरी है कि हमेशा 400 पे आके वो बाउंस करेगा, उससे पहले भी वो कर सकता है। दोन यहाँ पर भी हमें एक अच्छा खासा जंप देखने को मिला है इंट्राडे में, ठीक है। तो अभी तो यहाँ पर क्या है कि Laxmi Organic के result भी आ रहे हैं, ठीक है। वहाँ पे साथ में फंड रेजिंग का भी प्लान होगा, तो result के ऊपर डेफिनेटली आपका यहाँ पर फोकस रहना चाहिए, क्योंकि अगर result अच्छे आए फिर भी अगर ये स्टॉक फाइंड का लेवल ब्रेक नहीं कर पाया तो दिक्कत हो जाएगी, लेकिन अगर result अच्छे आते हैं और 500 का लेवल ब्रेक कर देता है स्टॉक ऑन द अपसाइड, तो बड़ी रैली एक्सपेक्टेड एड ऑन थे। अदर साइड आपको फिर 600 से 700 तक के लेवल ऑफ साइड देखने को मिलेंगे, वो भी एक हफ्ते में। अगर ये स्टॉक सेकंड ईयर के भी ऊपर निकल जाता है देन यू कैन सेट का टारगेट फॉर 1000 Laxmi Organic इन 2022 ओनली, ठीक है, लेकिन 700 के ऊपर स्टॉक निकालना चाहिए तो ही आप वैन 1000 का टारगेट लेकर यहाँ पर चल सकोगे। डाउन साइड से यहाँ पर बहुत ज़्यादा लिमिटेड डाउन साइड में फोल्ड का बहुत ही स्ट्रांग सपोर्ट है, तो जब तक फोल्ड के ऊपर स्टॉक सस्टेन करें तब तक आपको यहाँ पर कोई भी दिक्कत देने वाली चीज़ नहीं है, तब तक के लिए आप इसको होल्ड कर सकते हो। एक बार के लिए फोर नाइट का ब्रेकडाउन देता है then you can freely exit from Laxmi Organic. वापस से फॉर एग्जाम्पल देता है, वापस से खरीद लो। अगर फूड को ब्रेकडाउन देता है तो वापस भेज दो, ठीक है। यही आपका पूरा का पूरा सिनारियो रहना चाहिए, तो दूसरी फिल्म नहीं करते। वीडियो कॉल लगाओ तो प्लीज़ लाइक करना चाहते हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लेना।